दोस्तों एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरा यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अपनी गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड का फ़ोन का सारा डाटा अपने फ़ोन में कैसे देखें बगैर कोई ऐप्स के मदद से। दोस्तों जी हाँ, इससे अगले वाली वीडियो में मैं बताया था कि डाटा को सिंक करके कैसे देखें। आज की इस वीडियो में बताएंगे बगैर डाटा का कैसे देखें। तो चलिए सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेते हैं। इसमें टाइप कर लेते हैं स्पाई ह्यूमन। जैसा कि मैं टाइप कर रहा हूँ सेम वैसे ही टाइप करें। उसके बाद आपको फर्स्ट लिंक जैसा कि मिल जाता है, चलिए उस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा दोस्तों। ये रेगुलर परमानेंट के लिए नहीं है दोस्तों, ये कुछ दिन के लिए आप ट्राई ले सकते हैं। जैसा कि यहाँ लॉगिन और रजिस्ट्रेशन लिखा हुआ है दोस्तों। तो चलिए मैं आपको सबसे पहले लॉगिन करके दिखा दूँ ताकि आपको ये पता चले कि ये फेक वीडियो नहीं है। तो चलिए लॉगिन करके दिखाता हूँ और सारा डाटा को भी दिखाता हूँ कैसे यहाँ सिंक होता है दोस्तों। बगैर कोई डाटा सिंक किए आप सारा कुछ देख सकते हैं। तो चलिए उस जीमेल को डाल लेते हैं और उसी पासवर्ड को डालते हैं जो मैंने पहले से ही क्रिएट करके रखा है। ठीक है दोस्तों, जो मैं क्रिएट करके रखा हूँ, चलिए उसको डाल के सबमिट करते हैं। सबमिट हो जाने के बाद ये देखिए मेरा ओपन हो चुका है। जैसा कि आपको कॉल लॉग्स दिख रहा है 660 है। आई मीन कॉल लॉग्स का मतलब होता है दोस्तों receive call, dial call, miss call, ये सब होता है कॉल लॉग्स। जैसा कि आपको दिख रहा है इसमें ऐप्स है जो रन हो रहा है 41 है और कॉन्टैक्ट 870 कॉन्टैक्ट्स है दोस्तों। तो चलिए आपको सबसे पहले कॉन्टैक्ट ऑन करके दिखाता हूँ, दिखता है या नहीं दिखता है। उसमें कितना नंबर सेव है दोस्तों उस जीमेल में, उस गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड के जीमेल में या फ़ोन में कितना नंबर सेव है आपको यहाँ सारा दिख जाएगा दोस्तों। आप बहुत ही आसानी से उसका सारा का डाटा देख सकते हैं, वो भी अपने फ़ोन में बगैर डाटा सिंक किए। जी हाँ, आप सारा डाटा को देख सकते हैं। जैसा कि मैं यहाँ क्लिक कर लिया हूँ ऑल पे, तो यहाँ ऑल कॉन्टैक्ट दिखा देगा दोस्तों। आप जितना कॉन्टैक्ट देखना चाहेंगे उतना देख सकते हैं। तो मैं ऑल पे फ़िलहाल क्लिक किया हूँ और यहाँ देखिए 870 कॉन्टैक्ट मौजूद है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। अब चलिए दूसरी बात करते हैं। जैसा कि आप देख लिए कॉन्टैक्ट शो कर रहा है। अब आपको दिखाते हैं दूसरी चीज़, जैसे कि मैसेज हो गया, ऐप्स हो गया, कॉल लॉग हो गया। तो चलिए आपको आप ओपन करके दिखाते हैं मैसेज।
आप यहाँ देख सकते हैं कि ये जीमेल कौन सा फ़ोन में रन हो रहा है दोस्तों। तो जैसा कि आपको यहाँ दिख रहा है थ्री एस प्राइम, उसके बाद यहाँ एक ऑप्शन दिख रहा है, जैसे कि मैं इंडिकेट कर दिया हूँ। उस पर क्लिक करने के बाद बहुत सारे ऑप्शंस हैं, उसके फ़ोन के अंदर का डाटा को आप देख सकते हैं दोस्तों। तो इसके लिए आपको कुछ पैसे खर्च करना पड़ेगा दोस्तों। अगर आप व्हाट्सअप चैटिंग देखना चाहेंगे उसका, तो उसके लिए आपको कुछ पैसे देने होंगे। तो दोस्तों आप देख देख सकते हैं अगर इंटरेस्टेड है तो, नहीं तो आप बगैर पैसे दिए हुए ये सब मैसेज वगैरह देख सकते हैं। तो चलिए आपको अब रजिस्टर्ड करके दिखाता हूँ किस तरह इसमें रजिस्टर्ड करना है उस ईमेल या उस जीमेल को। तो जैसा कि आप देख रहे हैं उस पर रजिस्टर पे क्लिक करने के बाद नीचे लिखा हुआ है सबमिट किया हुआ है, आई I mean पहले उस जीमेल को डाल लेना है, पासवर्ड क्रिएट कर लेना है दोस्तों, कंफर्म पासवर्ड डाल देना है। उसके पहले सबसे पहले फ़ोन नंबर डालना है, उसके बाद जीमेल डालना है, फिर पासवर्ड डालना, फिर कंफर्म पासवर्ड डालना, फिर चेक बॉक्स पे क्लिक करना, उसके बाद सबमिट कर देना है दोस्तों। तो दोस्तों मैं पहले से ही कर चुका हूँ, चलिए मैं साइन इन कर लेता हूँ फिर से, और फिर से मैं आपको दिखा देता हूँ ओपन करके कि ये ओपन होता है या नहीं होता है दोस्तों। जैसा कि मैं अभी टाइप कर ही रहा हूँ, तो आप थोड़ा वेट करें। चलिए हम पासवर्ड डाल देते हैं। ये देखिए मैं सबमिट पे क्लिक कर चुका हूँ और ये फिर से खुल चुका है दोस्तों। तो जैसा कि देख रहे हैं ये कोई फेक ऐप्स नहीं है, ये फेक वेबसाइट नहीं है। अगर फेक रहता तो दोस्तों ये चेंज हो जाता। 660 पहले भी था, 660 अभी भी है दोस्तों। तो चलिए मैं मैसेज को दिखा रहा हूँ खोल के, ये सब मैसेज दिख रहा है आपको। उसके बाद अगर इसमें क्लिक करके देखना चाहते हैं कि वो मैसेज में क्या बात हुई है उन लोग में, तो वो भी देख सकते हैं दोस्तों। तो फिलहाल मैं आपको बता दूं कि अगर यहाँ से आप डिलीट करना चाहते हैं या फिर बैकअप लेके और भी डाटा देखना चाहते हैं तो यहाँ दो ऑप्शन है, रेड में डिलीट्स है और ग्रीन में बैकअप्स है दोस्तों, जैसा कि आपको दिख रहा है यहाँ पे। तो फिलहाल मैं इसे रहने देता हूँ दोस्तों। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा होगा। दोस्तों एक बात और मैं आपको दिखा दूं कि इस ऐप्स, इस उसके फ़ोन में कितने ऐप्स रन हो रहा है और वो ऐप्स का नाम क्या है। तो चलिए ऐप्स को भी दिखा देता हूं आपको। चलिए ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद ये देखिए ऐप्स का नाम दिखा रहा है दोस्तों। वीडमेट है, एम आई रिमोट है, एम एस ऑफिस है, कैन मास्टर है, मिरर गो है, माई जियो है, सारा ऐप्स का नाम दिखा रहा है दोस्तों। जी हाँ, आप सारा कुछ देख सकते हैं अपनी गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड का फ़ोन का सारा डाटा बगैर डाटा खर्च किए देख सकते हैं दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें एंड लाइक करें। बाय।